बहुत सालों पहले पीतल नगर में किशन नाम का एक किसान रहता था। वह गाव के एक जमीनदार के खेट पर काम करके किसी तरह अपना घर चला रहा था। पहले किशन के भी खेट थे लेकिन उसके पिता के बीमार होने के कारण उसे अपने सारे खेट बेचने पड़े और किशन के साथ किशन सुबह सुबह जमीनदार के खेट पर काम करने के लिए निकला। खुदाई करते समय उसकी कुदाल किसी धातू से तकराई और तेज आवाज हुई। किशन के मन में हुआ कि आखिर ऐसा क्या है यहां। उसमें तुरंट उस हिससे को खोदा तो वहां से एक बड़ासा पतीला निकला। पतीला देखकर किशन दुखी हो गया। किशन के मन में हुआ कि ये जेवरात होते तो मेरे घर की हालत थोड़ी सुधर जाती। फिर किशन ने सोचा की चलो अब खाना ही खा लेता हूं। किशन ने खाना खाने के लिए अपने हाथ की कुदा उस पतीले में फैंक दी और हात मुह धो कर खाना खाने लगा और खाना खत्म करने के बाद किषन अपनी कुदाल उठाने के लिए उस पतीले के पास पहुचा। और वहाँ पहुचते ही किशन हैरान हो गया। उस पतीले के अंदर एक नहीं बलकि बहुत सारे कुदाल थे। उसे कुछ समझ नहीं आया। तभी उसने अपने पास रखी एक तोकरी को भी उस पतीले में फैक दिया। और वो एक तोकरी भी पतीले के अंदर जाते ही बहुत सा तब उन्हें बाजार जाकर बेच आता। ऐसा करते करते किशन के घर की हालत सुधरने लगी। उसने इस तरह से बहुत पैसा कमाया और अपने पिता का इलाज भी करवा लिया। एक दिन किशन ने कुछ गहने खरीदे और उन्हें भी पतीले में डाल दिया। वो गहने भी बह पाँचा। वहाँ जाकर उसे जादूई पतीले के बारे में पता चला। उसने किशन से पूछा। तुमने यहाँ पतीला कब और किसके घर से चुराया। दरी हुई आवाज में किशन बोला। साहब। ये पतीला मुझे खेत में खुदाई के समय मिला था। मैंने किसी के घर चोरी नहीं की है। जमीनदार के अमीर होने की खबर पीतल नगर के राजा तक पहुँच गई। पता लगाने पर राजा को भी जादूई पतीले की जानकारी मिली। फिर क्या था। राजा ने तुरंत अपने लोगों को भेज कर जमीनदार के यहां से वो पतीला राजमहल मंगवा लिया। देखते ही देखते उस पतीले से बहुत सारे राजा निकलाएं। और पतीले से निकला हर राजा बोलता, मैं पीतल नगर का असली राजा हूँ, तुम्हें तो इस जादूई पतीले ने बनाया है। ऐसा होते देख सारे राजा आपस में लड़ने लगे और लड़कर मर जादूई पतीले के कारण राजमहल में हुई इस भयानत लड़ाई के बारे में नगर में सब को पता चल गया इस बात की जानकारी मिलते ही मजदूर किशन और जमीनदार मोहन ने सोचा अच्छा हुआ कि हमने उस जादूई पतीले का इस्तमाल सही से किया लेकिन इस राजा तो अपनी मूर्खता के कारण अपनी जान ही खो दी प्यारे साथियों आज के इस कहानी से हमें यह सीख लिया कि मूर्खता का अंत बुरा ही होता है और हर सामान का इस्तमाल संभल कर करना चाहिए अन्यथा हानिकारक हो सकती